नमस्कारम, एक क्वेश्चन अलजेब्रा चैप्टर से है, दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया। इस प्रॉब्लम को लास्ट टाइम हम सॉल्व किया था, लेकिन उसमें कुछ कंफ्यूजन था, इसलिए दोबारा सॉल्व कर रहा हूँ। X greater than or equal to twenty-five, x greater than or equal to twenty-five inequality one, y is less than or equal to forty, ठीक है, inequality two. Then which one of the following is always correct, हमेशा के लिए, ठीक है, सदैव सही है। यहाँ पे एस्पिरेंट्स क्या कर रहे हैं कि x greater than or equal to twenty five, तो x को मान लेते हैं थर्टी फाइव, थर्टी फाइव तो ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा ही है ना, तो इसमें कुछ गलत नहीं है, ठीक है। Y less than or equal to forty, तो y को ले लेते हैं थर्टी, थर्टी तो फोर्टी से कम ही है ना। यहाँ पे हम x और y को ऐसे मान के कोई भी रूल ब्रेक नहीं किया है दोस्तों। अब इन दोनों वैल्यूज लेके ये चारों ऑप्शंस चेक करते हैं। Option A x is greater than y, thirty five, ठीक है, थर्टी फाइव थर्टी से ज़्यादा है, तो ये दोनों वैल्यू से ऑप्शन ए सही है। अब भी देखते हैं y minus x is greater than fifty, ठीक है, y minus x thirty minus thirty five ये हो गया माइनस फाइव, ये ग्रेटर देन फिफ्टी नहीं है, ऑप्शन बी एलिमिनेट हो गया। ऑप्शन सी को देखते हैं, y minus x is less than or equal to fifteen, ये y minus x है ना, ये लेस देन फिफ्टीन है, ये ऑप्शन भी सही आ रहा है। अब option D x plus y, okay, x plus y है, थर्टी फाइव प्लस थर्टी ये हो गया sixty five is greater than or equal to sixty five, okay, ये greater than or equal to sixty five, ये इक्वल टू सिक्सटी फाइव है, ये भी सही आ रहा है। तो यहाँ पे देखो दोस्तों, ऐसे कितने वैल्यूज लेके आप सॉल्व करोगे, आपको नहीं लगता ये टाइम कंज्यूमिंग है? मान लो x और y का कुछ और वैल्यूज लिया और थोड़ा <laughs> मेहनत करके आप दोनों ऑप्शंस को एलिमिनेट कर दिए, आपका आंसर सी होगा। लेकिन आपको लगता है ये मेथड रिलायबल है और फ्यूचर में इस पे डिपेंड कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं? नहीं दोस्तों, देखो यहाँ पे ऑलवेज करेक्ट बोल रहा है। अब सिर्फ दो तीन वैल्यूज लेके आप इसे यही सही आंसर है बता रहे हैं। मान लो यहाँ पे option D none of these दिया है, ठीक है, तब क्या करोगे, कितने वैल्यूज लेके ट्राई करोगे और एग्जामिनर का माइंड में कुछ और वैल्यू है वो सेटिस्फाई इसे भी नहीं सेटिस्फाई करता है और आंसर होगा नन ऑफ this, तब क्या करोगे? तो इसीलिए बता रहा हूँ, ऐसे प्रॉब्लम को मैथमेटिक्स यूज करके सॉल्व करना बहुत आसान होता है, वो भी मुश्किल नहीं है, वो कॉन्सेप्ट्स भी, ठीक है। और देखो यहाँ पे which one of the following is always correct, मतलब ट्रायल एंड एरर से इसे सॉल्व नहीं कर सकते हैं दोस्तों। अगर आंसर भी आ गया ठीक है, you are lucky, but चीज़ है कि ऑलवेज करेक्ट ऐसे बताना है कब, मैथमेटिकल इक्वेशन से ही बता सकते हैं आप, ठीक है। अब हमारे पास दो इनइक्वालिटीज हैं, अब ये दोनों इनइक्वालिटीज को सॉल्व करके हमको कुछ कंक्लूजन लेके आना है। देखो अगर आपके पास एक ही इनइक्वालिटी है, एक ही इनइक्वालिटी, तब उस पे प्लस और मल्टीप्लिकेशन ये दोनों ऑपरेशंस लगा सकते हैं दोस्तों। मतलब इस इनइक्वालिटी को ओके इस साइड और इस साइड कुछ नंबर्स को ऐड कर सकते हैं, ठीक है, वरना इस पूरा इनइक्वालिटी को कुछ और नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। देखते हैं ये कैसे करेंगे। देखो मैं y को प्लस ट्वेंटी, ठीक है, फोर्टी प्लस ट्वेंटी, ऐसे दोनों साइड ट्वेंटी ऐड कर सकता हूँ, वरना y minus twenty less than or equal to forty minus twenty. यहाँ पे मैंने क्या किया, माइनस ट्वेंटी को ऐड किया है दोस्तों। देखो y plus minus twenty, ठीक है, इसे ऐड किया है, माइनस ट्वेंटी को ऐड किया है। तो कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूँ, मतलब आप कोई भी नंबर को ऐड कर सकते हैं, वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, ठीक है। अब मल्टीप्लिकेशन, इस ऑपरेशन को कैसे लगाते हैं इनइक्वालिटी पे, y less than or equal to forty. अगर इस इनइक्वालिटी को पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, okay, plus one plus one से मल्टीप्लाई कर रहे हैं दोनों साइड, ऑपरेशंस दोनों साइड लगाएंगे दोस्तों, ठीक है, तब ये सिंबल होता है ना, ये चेंज नहीं होता है, ठीक है। अभी ये हो गया प्लस वन इंटू वाई, ठीक है, y less than or equal to plus one into forty, forty, ये हो गया y less than or equal to forty. अगर नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं दोनों साइड, ठीक है, माइनस वन इंटू वाई, तब ये सिंबल होता है ना रिवर्स हो जाता है, ठीक है, greater than or equal to minus one into forty, greater than होगा तो लेस देन हो जाएगा, लेस देन होगा तो ग्रेटर देन हो जाएगा, greater than or equal to less than or equal to हो जाएगा, less than or equal to greater than or equal to हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे less than or equal to है, greater than or equal to हो गया। अभी minus y greater than or equal to minus forty, तो आपको एक इनइक्वालिटी दे दिया, सिर्फ एक, ठीक है, सिर्फ ये एक इनइक्वालिटी दे दिया। इस इनइक्वालिटी पे दो ऑपरेशंस लगा सकते हैं दोस्तों, कोई भी नंबर को दोनों साइड ऐड कर सकते हैं, तब सिंबल नहीं चेंज होगा। मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं कोई भी नंबर से, अगर पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं सिंबल नहीं चेंज होगा, नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो सिंबल रिवर्स हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास दो इनइक्वालिटीज हैं, इन दोनों को हम सॉल्व करना है। अगर दो इनइक्वालिटीज हैं तो कौन से ऑपरेशन लगा सकते हैं उन दोनों पे, उन दोनों पे, ठीक है। दोनों इनइक्वालिटीज को सिर्फ ऐड कर सकते हैं दोस्तों, उसके अलावा कुछ नहीं कर सकते हैं। इसे और इसे मल्टीप्लाई कर, नहीं कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं दोनों इनइक्वालिटीज को।
डिवीजन नहीं कर सकते हैं, ठीक है, डिवाइड नहीं कर सकते हैं, सिर्फ ऐड कर सकते हैं। अगर ऐड करना है आपको दोनों इनइक्वालिटीज को तो ये दोनों सिंबल्स एक ही रहना चाहिए दोस्तों, सेम रहना चाहिए। अभी x greater than or equal to twenty five है, अभी मैं forty greater than or equal to y ऐसे लिख सकता हूँ ना इक्वेशन टू को। अभी सिंबल सेम है, दोनों को ऐड कर रहा हूँ मैं, x plus forty greater than or equal to twenty five plus y। देखो दोनों सिंबल का सेम करने का मोटिव ये है कि इसको राइट साइड में जो भी हैं उन दोनों को ऐड कर सकते हैं, इसको लेफ्ट साइड में जो भी हैं उन दोनों को ऐड कर सकते हैं, इसीलिए इन दोनों को सेम बनाना बहुत ज़रूरी है। अभी y को इस तरफ लेके आ सकते हैं, forty को इस तरफ लेके आ सकते हैं, x minus y greater than or equal to twenty five minus forty. अब x minus y greater than or equal to minus fifteen, लेकिन यहाँ पे हमें y minus x दिया गया है। अगर y minus x हमें चाहिए तो इसको क्या करना पड़ेगा, माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, minus one into x minus y, symbol reverse हो जाएगा, ठीक है, minus one into minus fifteen. अब ये हो गया माइनस एक्स प्लस वाई, ठीक है, ये पंद्रह, y minus x less than or equal to fifteen. अब हम हमेशा के लिए बोल सकते हैं y minus x is less than or equal to fifteen. इसमें y और x का कोई मानने का जरूरी नहीं है, it's always correct. This is what have been asked in this problem. तो बस यही सीखना है इनइक्वालिटीज के बारे में। अगर सिर्फ एक इनइक्वालिटी दिया उस पर हम प्लस और मल्टीप्लिकेशन ये दोनों ऑपरेशन लगा सकते हैं। अगर दो इनइक्वालिटीज दिया सिर्फ उसे ऐड कर सकते हैं, और ऐड कब करेंगे, सिंबल सेम करने के बाद करेंगे, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन आंसर है सी।